हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। कहते हैं ना कि जब भी नया शो शुरू होता है तो स्पेशली जाना जाता है कि उसमें कौन से सितारे हमें देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन अगर हम बात करें बेस्ट प्रोडक्शन की तो उम्मीद रहती है कि ये पॉपुलर प्रोडक्शन है, तो मोस्टली चेहरे भी बहुत सोच कर चुने जाएंगे, वो एक्टिंग पे ज़्यादा फोकस करेंगे, पॉपुलरिटी कितनी है उस पर बाद में ध्यान देंगे। पहले जो है अगर उन्हें वो चेहरा पसंद आ जाता है या वो ऑडियंस के साथ जो है फैंस को देखना चाहते हैं तो मोस्टली जो है सबसे पहले वो एक्टिंग पे ही रेफर देखते हैं। तो मैं सबसे पहले बात करूंगी आपके rajan shahi का एक नया शो आने वाला है, वो भी स्टार प्लस पे, जिसका प्रोमो जो है स्टार प्लस को दे दिया गया है और इसका प्रोमो जो है आपको इस वीक की trp के बाद तुरंत मिल जाएगा, क्योंकि जो है काफ़ी शो अंडर स्कैनर में है, वो तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा कि वो कौन से शो को रिप्लेस करेगा। इससे पहले मैंने आपको काफ़ी दिन पहले क्लिप दे दी थी कि स्टार प्लस पे कौन से शो पे अंडर स्कैनर आया हुआ है, तो आप उसे देख लेना। लेकिन अगर मैं बात करूं कि काफ़ी लंबे टाइम से हर कोई हर दिन हर जगह एक नए चेहरों के नाम सुनने में आ रहे हैं rajan shahi के साथ, लेकिन आपको ये बता दें कि rajan shahi का शो अगर आप देख रहे हैं, yeh rishta kya kehlata hai या anupama, दोनों ही जो है नंबर वन नंबर टू की पोजीशन पे बने हुए हैं आपके जो है बीआरसी trp में, इसीलिए स्टार प्लस उन्हें तीसरा मौका दे रहा है। तो तीसरा शो जो होगा वो नाम होगा उसका टाइटल behenein। अगर आपने उनका विदाई देखा होगा तो कुछ इसी टाइप का शो देखने को मिलने वाला है। उम्मीद है कि तीनों बहनों का काफ़ी प्यार दिखाया जाएगा। तीन बहनें होंगी और मराठी और गुजराती का मिलन दिखाया जाएगा, जहाँ पे जो है तीनों बहनों में एक चुलबुली होगी, एक समझदार होगी, एक सिर्फ अपने फ्यूचर के बारे में सोचती होगी। तो इस तरह की कहानी आपको देखने को मिलने वाली है और तीन ही उसमें हीरो होंगे। तो हीरो की बात करें तो मोहित मलिक का नाम काफ़ी लंबे टाइम से इस शो के साथ जुड़ा हुआ है। न्यूज़ तो यहाँ तक की भी आ रही है कि इन्होंने तो प्रोमो भी शूट कर लिया है। फर्स्ट प्रोमो में आपको यही नज़र आने वाले हैं। बात करते हैं दूसरे यानी कि इन्हीं के भाई का रोल करते हुए नज़र आने वाले हैं करणवीर मेहता। काफ़ी बेस्ट एक्टर हैं, यकीन मानिए अगर किसी शो में आ जाते हैं तो खुद ही एक दहशत या फिर एक अलग ही पोजीशन बन जाती है। अब बात करते हैं नंबर यानी कि छोटे भाई का रोल करते हुए नज़र आने वाले हैं आपके प्यारे से भाई, उन्हें आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं, ये मिस्टर रोमित राज। भाई इनके चेहरे से ही पता चल रहा है कि ये छोटे भाई का रोल करते हुए नज़र आने वाले हैं। तो इन तीन भाइयों के चेहरे सामने आए हैं जो rajan shahi के शो में behenein में नज़र आएंगे।
अब बात करते हैं आपके फीमेल लीड में काफ़ी चेहरे हर दिन हर रोज़ कोई ना कोई सुनने में आता है। कभी श्रीति झा का नाम तो कभी मीरा का नाम तो कभी किसी का, लेकिन आपको बता दें तीन ही उसमें एक्टर्स होने वाली हैं। इस बार rajan shahi काफ़ी बड़ी फैमिली का शो बनाने वाले हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में छाया हुआ है। बात करें सबसे पहले रितु झा का नाम आया है। इससे पहले भी स्टार प्लस के मेहंदी है रचने वाली या बहुत प्यार करते हैं या फिर चाशनी जैसे शो में ये काम कर चुकी हैं। न्यूज़ आ रही है कि इनको काफ़ी इंपॉर्टेंस दिया जाएगा शो में, क्योंकि ये काफ़ी शो से एग्जिट हो जाती है। इनका कहना है कि मुझे शो में अप्रोच तो किया जाता है लेकिन रोल इतने बेस्ट मुझे मिलते नहीं है। मे भी rajan shahi के शो में इन्हें काफ़ी बड़ा रोल मिल रहा हो तो इसीलिए इन्होंने जो है rajan shahi के प्रोजेक्ट पे काम करने के लिए रेडी हुए हैं। अब बात आती है आपकी दूसरा, जहाँ पे मीरा का भी नाम सुनने में आ रहा है या श्रीति का, अभी उनके नाम होल्ड में रखे गए हैं। लेकिन बात करें कि जो है मेन लीड में कौन नज़र आने वाला है जो मोहित मलिक के अपोजिट नज़र आएंगी, वो है आपकी अंकिता शर्मा, जो कि सुनने में आ रहा है ये मोहित मलिक के अपोजिट नज़र आने वाली हैं। किसी का कहना है शायद जो है तेरी मेरी डोरिया जैसी कहानी बनाने वाले हैं rajan shahi, लेकिन अगर उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा गुजराती और मराठी को मिक्स किया गया है। हमें उम्मीद है कि फैंस को हमारे शो पसंद आते आए हैं और ये वाला शो भी पसंद आएगा। कहने को तो बात हो रही है कि विदाई का जो है एक सेकंड पार्ट ला रहे हैं behenein के नाम से। अब भाई देखते हैं कि बहनों में जो है ये किस किस के घरों में ये शो पसंद किया जाने वाला है। लेकिन बता दें rajan shahi के शो काफ़ी पसंद किए जाते हैं, ऐसे में सपोर्टिंग कास्ट भी काफ़ी सुनने में आ रही है, लेकिन अभी जो है ये चेहरे सामने आए हैं। आप किसे देखना चाहते हैं इस शो में rajan shahi को, और ये किसको जो है रिप्लेस करेगा, आपके सेवन थर्टी को या फिर एट थर्टी को या फिर नाइन ओ क्लॉक को? तो आप कौन से टाइम पे इस शो को देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।